अगर आपको भी हमारे नए वीडियोज देखने के लिए नहीं मिल रहे हैं तो हमारे वीडियोज के नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबा कर घंटे बटन को जरूर दबा दें अरटालिस दिन के महतोकांची सफर की मंजिर तक पहुँचने से ठीक पहले अचानक इसरों के कंट्रोल रूम में एक अजीव सी चुप्पी छागी जो आखे कुछ देर पहले बड़ी उत्सुक्ता से स्क्रीन पर मिशन चेद्रियान टू के हर कदम को परक रही थी वो ठिटट गई थी देश के करोडों लोग टक्टकी लगाए थे चंद्रियान टू का सफर आखरी और बेहर चनोतीपुन हिस्से तक पहुच चुका था लेकिन ये इंतिजात लंबा खिचने लगा और इस्रो की तरफ से ओफचारी के अलान कर दिया गया कि लेंडर विक्रम से उनका संपर्क टूट चुका है चंद्रियान टू के इस मिशन पर दुनिया भर की नज़रे टिकी थी और उसकी वज़ा ये थी कि भारत के वैग्यानिकों ने चांद की सबसे मुश्किल हिस्से पर पहुचने को अपना लक्ष बनाया था मिशन के मुदाविक चंद्रियान टू को चांद के दक्षिनी धुरूप पर उतरना था चांद के इस हिस्से पर सूरज की रोशनी बहुत कम पहुचती है इस वज़ा से लेंडर और रोवर के लिए सौर उर्जा हासिल करपाना मुश्किल होगा यहां अकसर अंधेरा चाया रहता है चांद के इस हिस्से पर अभी तक दुनिया के किसी देश की पहुच नहीं हो पाई है इसलिए बैग्यानिकों को यहां के सत्य की जानकारी नहीं थी अमेरिका के अपोलो मिशन सहीच ज्यादतर मिशनों में लेंडिंग चांद के मद्ध में की गई और चीन का मिशन चांद के उत्रे धुरूप की तरफ था चांद की पत्रिली जमीन भी सौफ्ट लेंडिंग के लिए बड़ी चुनोती थी और लेंडर विक्रम को दो क्रेटरों के बीच सौफ्ट लेंडिंग की जगर दलाश नी थी वैज्यानिकों की ये आशंका शायद सही सावित हुई हो भले ही चांद पर मानव के पहुँचने के 50 साल हो गए हो लेकिन तमाम विक्सित देशों के लिए भी चांद को छूना आसान नहीं रहा है रूस ने 1958 से 1976 के बीच करीब 23 मिशन चांद की तरफ रवाना किये इन में से 26 अपनी मन्जिल नहीं पासके अमेरिका भी इस होड में पीछे नहीं था 1958 से 1972 तक अमेरिका के 31 मिशनों में से 17 नाकाम रहे यहीं नहीं अमेरिका ने 1999 और 1972 के बीच 6 माना मिशन भी भी भीजे इन मिशनों में 24 अंद्रिक शियातरी चांद के करीब पहुँच गए लेकिन सिर्फ 12 ही चांद की जबीन पर उतरभाए इसी साल अप्रेल में इसराइल का भी मिशन चांद अधूरा रह गया था इसराइल की एक प्राइविट कंपनी का ये मिशन चार अप्रेल को चंदर्मा की कक्षा में आ तो गया लेकिन 10 किलोमेटर दूर रहते ही प्रिथिवी से इसका संपर्क पूर गया बेशक भारत के वैग्यानिकों ने चांद के अंजाने हिस्से तक पहुँचने कई महत्पूर्न जानकारियों को जुटाने की बड़ी चुनवती की तरफ अपने कदम बढ़ाये थे चंदरियान टू को मंजिल के करीब ले जाने वाला ओर्विटर अब भी चंदर्मा की कक्षा में भूम रहा है अब वैग्यानिकों को इंतजार है कि आखुरों से निकलने वाले नतीजों का और और्विटर से मिलने वाली तस्वीरों का जिससे आखरी 15 मिनिट का वेग्यानिक विशनेशन मुम्किन हो सके लेंडर विक्रम के साथ संपर्ट तूटने की बच्छों का अध्यन विशनेशन किया जाएगा जिच नोतियों की वज़े से इस मिशन को अब तक का सबसे कठिन मिशन माना जा रहा है था उससे पार पाने के नई तरीके भी ढूने जाएंगे और इस लिहाज से चंद्रियान टू का वियान इस बेहत मुश्किन लक्ष की तरफ बढ़ने के लिए बेग्यानिकों के अनुभव को और समरिद करने वाला सावित होगा